चलिए मेरे दोस्त शुरू करते हैं रिमाइंडर का सामान्य ज्ञान। और आपको मैंने फर्स्ट वीडियो मैंने बना के डाला है जिसमें बाबर और हुमायूं के बारे में था मुगल वंश का। तो मुगल वंश में ही छोटा सा क्लिप में शेरशाह सूरी का भी चर्चा आता है, क्योंकि शेरशाह हुमायूं का युद्ध का चर्चा आप पढ़ चुके हैं पहले पार्ट में। तो चलिए शेरशाह सूरी कब तक शासन किया हुमायूं को भगाने के बाद और कब इसकी अंतिम हुआ था ये चलेंगे। उसके बाद जो फिर मुगल अकबर जो आता है वो कब तक से कब तक शासन करता है उसका वीडियो अलग बना देंगे। तो चलिए इसे oneliner में ख़त्म करते हैं क्योंकि MCQ बहुत सारा है करवाना भी। तो चलिए चलिए शेर खां शेरशाह सूरी के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले शेरशाह सूरी के सवाल उठता क्या है कि शेर खां किस वंश से संबंधित है। शेर सूरी, शेरशाह सूरी का नाम ही है शेर खां, ठीक है, और भी नाम है, चलिए आगे देखते हैं। शेर खां किस वंश से संबंधित है? तो सूर वंश से संबंधित है, क्लियर। अब सवाल उठता है कि शेर खां का बचपन का नाम क्या है, प्रारंभिक नाम, शुरुआती नाम क्या था? तो फरीद खां था। ऐसा नहीं कि शेर खां नाम ही था, शेर खां नाम नहीं था, शेर खां का बचपन का नाम था फरीद खां कहिए या प्रारंभिक नाम कहिए, फरीद खां था। दूसरा सवाल उठता है कि शेर खां के पिता का नाम क्या था। अब पिता भी तो होनी चाहिए ना, पिता, तो पिता का नाम हसन खां है। क्या नाम है? हसन खां है, याद रखिए। अब हसन खां तो था, ठीक है, पिता का नाम है। अब फरीद खां मतलब शेरशाह सूरी जो है उसका नाम था। तो फरीद खां के शेर खां की उपाधि किसने दी? उपाधि मिला था, ये नहीं कि शेर खां नाम था, उपाधि इसको मिला था। तो कौन दिया था? तो मोहम्मद बहार खान लोहनी ने। कौन दिया था? मोहम्मद बहार खान लोहनी ने दिया था, याद रखिएगा। तो आप इतने में आप बताइए कितने क्वेश्चन सोल्व किए, क्वेश्चन कितने सोल्व किए इसमें क्वेश्चन हुआ, आप बताइए शेर खां का वंश कौन सा है? तो सूरवंश है, है ना। देखिए क्लीन कर देता हूँ मैं, बताइएगा इतने में आप बताइए, आप फटाफट जवाब दीजिएगा, मैं सवाल करूंगा आप जवाब दीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में भी। शेर खां का किस वंश से संबंधित है बताइएगा, जवाब दीजिए फटाफट। सूरवंश से। शेर खां का शुरुआती नाम क्या है, बचपन का नाम क्या है? फरीद खां था, बचपन का नाम था। और शेर खां के पिता का नाम क्या था? तो हसन खां था। क्या नाम था? हसन खां। कमेंट करिएगा, आपके पास टाइम दे रहा हूँ। फरीद खां के शेर खां की उपाधि किसने दी? तो मोहम्मद बहार खां लोहनी ने। किसने? मोहम्मद बहार खां लोहनी ने। क्या आपने जवाब दिया? जवाब दिया आपने? तो अगर जवाब दिया तो उन्होंने आपने गुड, सही। आगे की ओर चलेंगे, आगे की ओर चलेंगे, ठीक है, समझ गए, क्लियर हो गया। अब चलिए शेर खां दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा, सवाल उठता है यहाँ। तो याद रखिए आप 1540 में, अब 1540 में गद्दी पे बैठा तो बैठा होगा तो क्यों बैठा, किसको हरा के बैठा भाई? क्योंकि बाबर उस समय मुगल वंश का शासन चल रहा था, तो बैठा कैसे, है ना, सवाल उठता है। तो चलिए सवाल को क्लियर, ठीक है। अगर ऐसे ट्रिक अगर लगता है कि हम पढ़ा के आपको सवाल पूछ रहे हैं, आप जवाब दे सकते हैं, तो आप कर सकते हैं। आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक करते रहेंगे, क्योंकि रिमाइंडर का बुक है मेरे दोस्त, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मैं वादा करता हूँ। मुझे मुझ पे से ज़्यादा मुझे किताब पे भरोसा होता है, क्योंकि किताब से क्वेश्चन ही आता है। चलेंगे, बताइएगा शेर खां, ठीक है, शेर खां जो है दिल्ली पर कब बैठा? 1540 ईस्वी में, क्लियर हो गए। आगे चलेंगे, अपने राज्याभिषेक के समय शेर खां जो है, अपने राज्याभिषेक के समय शेर खां ने कौन सी उपाधि ग्रहण की? मतलब कहने का मतलब है कि हुमायूं को हरा दिया था, उसके बाद वो गद्दी पे बैठ गया था। गद्दी पे बैठते ही किसने? तो शेर खां ने शेरशाह की उपाधि ली थी, ठीक है, शेरशाह की उपाधि ली थी, याद रखिएगा। गद्दी पे बैठते ही राजस्व के राज्याभिषेक हुआ था। तो याद रखिएगा, आपको युद्ध के बारे में मैंने बता चुका हूँ, है ना।
कन्नौज की लड़ाई और चौसा की, ये दो चीज़ हुआ था, युद्ध जो है ज़बरदस्त हुआ था, है ना। तो इसके बारे में मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया है, इसे वीकली भी कर दूंगा, टेंशन नहीं लीजिएगा, लेकिन फर्स्ट वीडियो देखिएगा तभी सेकंड वीडियो देखिएगा, क्योंकि शेरशाह के युद्ध के बारे में पहले चर्चा हो चुका है हुमायूं के साथ, ठीक है। चलिए, ठीक है, और आगे की ओर चलते हैं। 1541 ईस्वी में शेरशाह ने किसके द्वारा, किसके विरुद्ध अभियान चलाया, किसके विरुद्ध अभियान चलाया था? तो गखरों के विरुद्ध अभियान चलाया था, ठीक है। अब गखरों के विरुद्ध क्यों चलाया, सवाल उठता है। तो गखरों के, गखरों जो हैं किसको सहायता करते थे? तो मुगलों का, इसीलिए ये अभियान चला था 1541 में मु-, शेरशाह ने चलाया था कि उसे हटा देना है, कौन-कौन है उसके सपोर्ट में, इसीलिए, ठीक है, समझ गए, तो क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए बताइएगा, शेरशाह ने, शेरशाह ने अपना उत्तर पश्चिम सीमा को सुरक्षित करने के लिए किस किले का निर्माण कराया? अब एक सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा है और पूछेगा। शेर खान ने अपना जो उत्तरी पश्चिमी जो एरिया था उसका सीमा जो था वो सुरक्षित करने के लिए किस किले का निर्माण करवाया? तो याद रखिए रोहतासगढ़ किले का निर्माण करवाया था। किसका? तो रोहतासगढ़ जो किला है उसका निर्माण करवाया था। कौन? शेरशाह सूरी, ठीक है। अब चलिए आपके लिए एक सवाल, यही सवाल आप जवाब दीजिएगा, मैं क्वेश्चन करता हूँ। कैसे? आप अपने जवान पे बोलिएगा और कमेंट अगर करना चाहें तो कमेंट करिएगा। चलिए 1541 में शेरशाह ने किसके विरुद्ध अभियान चलाया? किसके विरुद्ध अभियान चलाया? बोलिए फटाफट बोलिए। अच्छा, ग-, गखरा, गखरा किसको सहायता करते थे बताइए, किसको सहायता करते थे बताइए, कमेंट करिए, ठीक है। शेरशाह ने अपनी उत्तरी पश्चिमी सीमा को सुरक्षित करने के लिए कौन सा किला का निर्माण करवाया? कौन सा किले का? कमेंट करें, फटाफट कमेंट करें। कैसा कमेंट करिए? रोहतासगढ़। क्या बोले, आपको याद हुआ? अगर ये ट्रिक अगर अच्छा लगता है, आपके मुंह पे ये क्वेश्चन आकर सवाल बनता है तो आप जवाब दीजिएगा, बताइए। आगे चलेंगे, तो अच्छा लगे तो कमेंट करिएगा, नहीं तो ये ट्रिक मैं नहीं अपनाऊंगा। और क्या, रणथंभौर, रणथंभौर की शक्तिशाली किले को अपने अधीन कर शेरशाह ने वहां का गवर्नर किसे नियुक्त किया? बताइएगा किसे नियुक्त किया था? तो याद रखिए अपने पुत्र आदिल खां को, अपने पुत्र आदिल खां को। देखिए इसी को हराया है हुमायूं। कब? जब शेरशाह, शेर खां मर गया था तब, है ना। आदिल खां और तारा, तारा खां था ना, वो था। पहला वीडियो आप देखे होंगे तो जरूर याद होगा, तो कमेंट करेंगे। तो बताइएगा रणथंभौर की शक्तिशाली किले को अपने अधीन कर शेरशाह ने वहाँ किसे गवर्नर नियुक्त किया? तो याद रखिएगा अपने बेटे, अपने पुत्र आदिल खां को। याद रखेंगे। किसे किया? सवाल है किसे किया बताइए, किसे किया? कमेंट करते रहेंगे आप, क्योंकि चुकेंगे तो मज़ा नहीं आएगा मेरे दोस्त। चलिए आगे, शेरशाह द्वारा किस किले पर रात में आक्रमण को उस पर काला धब्बा की संज्ञा दी है? बताइए शेर खां द्वारा किस किले पर रात में आक्रमण को उस पर काला धब्बा की संज्ञा दी है? तो याद रखिएगा रायसेन किले पर।
सॉरी मेरे दोस्त, वो भतीजे है, भैया बोलती है, वो आ, आ गई थी। चलिए आगे चलते हैं। रायसेन किले पर याद रखिएगा शेरशाह द्वारा किस किले पर रात में आक्रमण को उस पर काला धब्बा की संज्ञा दी गई? तो याद रखिएगा रायसेन किले पर, याद रखेंगे। आगे की ओर चलेंगे, आगे की ओर चलेंगे। आगे प्रश्न है कि किस विजय, किस विजय के बारे में शेरशाह ने कहा कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान के साम्राज्य को लाभ खो चुका था? किसने बताया था बताइएगा। किस विजय के बारे में शेरशाह ने कहा, कौन सा ऐसा विजय था जिसमें शेरशाह ने कहा कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान के साम्राज्य को लगभग खो चुका था, साम्राज्य को खो चुका था? तो याद रखिएगा मालवा का विजय। याद रखिएगा मालवा का विजय ही ऐसा था ना कि शेर खां समझिए कि वो उसका अगर वो नहीं जीतता ना तो वो उसका अंतिम था, लेकिन वो जीत गया, समझिए सब दाव पे लगा दिया था एक तरह से। चलेंगे आगे चलेंगे। शेरशाह के समय कालिंजर का शासक कौन था बताइएगा। शेरशाह के समय जो है कालिंजर का शासक कौन था? तो किरत सिंह था। क्या था? किरत सिंह। याद रखिएगा किरत सिंह जो थे वो कालिंजर के मतलब शासक थे। याद रखिएगा शेर खां के मृत्यु कालिंजर के किले, किले की दीवार से टकराकर लौटते तोप के गोले से कब हुई? मतलब कालिंजर के किला था, ठीक है, कालिंजर के किले में वो शेर खां अपना मतलब जो हथियार उथियार था उसे देखने गया था, अचानक वो तोप चल गया, वो तोप जो है बाहर नहीं जाके लौट आया, लौटते समय वो उसे लग गया था उस तोप से, ठीक है, गोली लग गया एक तरह से। तो कब मृत्यु हो गई ये सवाल है, तो 1545 ईस्वी में, ठीक है, कब मृत्यु हो गई, गोली कब लगी, तो कब हुई, तो 1545 ईस्वी में। क्लियर। चलिए सवाल का जवाब दीजिए। कौन, शेर खान ने कौन से विजय के बारे में बोला है कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान के साम्राज्य को लगभग खो चुका? बताइएगा किसके बारे में बोला है, बताइएगा। और बताइए कि शेर खां के समय कालिंजर का शासक कौन था, बताइएगा। कालिंजर, अब बताइए कालिंजर के किले की दीवार से टकरा कर जो तोप के गोले आए थे, शेर खां की मृत्यु हो गई, कौन सा समय था? तो 1545। ओके, आगे चलेंगे, आगे चलेंगे। किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्म, पद्मावत की रचना की? तो याद रखिएगा मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना शेरशाह के समय ही हुआ था। याद रखिएगा किसके शासनकाल में हुआ था? तो याद रखिएगा शेरशाह के शासनकाल में हुआ था। कौन किया था? मलिक मोहम्मद जायसी ने किया था। कौन सा किताब किया था? पद्मावत किए थे। कौन सा किए थे? पद्मावत किए थे। इस तरह के सवाल उठते हैं, इस तरह के आंसर को जवाब देते रहना है, पूछता है। आगे चलेंगे। मृत्यु के समय शेर खां कौन सा अग्नेयास्त्र चला रहा था? बताइएगा उक्का। याद रखिएगा मृत्यु के समय शेर खां कौन सा अग्नेयास्त्र चल रहा, चला रहा था? तो याद रखिएगा उक्का चला रहा था, उक्का चला रहा था।
आगे चलेंगे, आगे है कि शेर खां के समय स्थानीय करों को क्या कहा गया, बताइएगा। स्थानीय करों को मतलब जो लोकल जो होता था ना कि स्थान पे कर लगते थे, तो उस स्थान को क्या कहते थे? आब बाब, याद रखिएगा, आब बाब, बाब बाब, याद रखिएगा, आब बाब, ऐसे याद रखिएगा, कर कहते थे, ठीक है। आगे चलेंगे, शेर खां ने भूमि मापने के लिए, भूमि मापने के लिए किस माप मापक का प्रयोग किया, किस मापक का प्रयोग किया? तो 32 अंक वाले, मतलब 32 अंक वाले सिकंदरी गज और सन की डंडी, याद रखिएगा, सन की डंडी और सिकंदरी गज जो 32 अंक के होते थे, 32 अंक वाले से वो सिकंदरी गज और सन की डंडी को मापक का प्रयोग किया था, याद रखिएगा, भूमि मापने के लिए शेर खां ने, याद रखिएगा। शेर खां का ही है चाहे शेरशाह, एक ही है, कंफ्यूज नहीं होने का। ऐसी का बचपन का नाम फरीद है, फरीद खां भी है, याद रखिएगा। शेरशाह के शासनकाल में कितने टकसाले थी, बताइएगा, कितने टकसाले थी? तो तेईस, ट्वेंटी थ्री, तेईस तक टकसाले थी। अब देखिए बहुत अच्छा प्रश्न बार बार पूछा हुआ, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया? शेरशाह ने करवाया। ग्रैंड ट्रंक का रो-, रोड का निर्माण किसने करवाया? शेरशाह ने करवाया। आगे चलिए, पाटलिपुत्रा का नाम पटना किसने रखा? तो शेरशाह ने रखा। याद रखिएगा, पाटलिपुत्रा का नाम जो है, नामकरण कौन किया था? शेरशाह ने करवाया था। अब बताइए, शेरशाह के शासनकाल में कितने टकसाल थे? बताइए जल्दी फटाफट। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया? फटाफट जवाब देंगे। पाटलिपुत्रा का नाम पटना किसने रखा? फटाफट जवाब देंगे, जवाब देते रहिए। आगे चलते हैं। शेरशाह ने, शेरशाह ने किसको अपना नाम जो है, अपना नाम किस लिपि में खुदवाया? बताएंगे। शेर खां ने किसको, सॉरी, शेर खां ने सिक्कों पर अपना नाम किस लिपि में खुदवाया? यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए। तो अरबी एवं देवनागरी लिपि में, याद रखिएगा, अरबी एवं देवनागरी लिपि में दोनों में लिखवाया था। शेर खां ने सिक्कों पर अपना नाम जो है किस लिपि में खुदवाया? तो अरबी और देवनागरी लिपि दोनों में खुदवाया था, याद रखिएगा। ऐसे क्या होता है ना कि देखिए ग्रुप में ऐसे ही पढ़ाते हैं, जैसे ग्रुप चलाते हैं तो उसमें क्या होता है ना, बच्चों को ऐसे ही करते हैं कि सवाल पूछते हैं, फटाफट जवाब देना मुंह पे उसका चल रहा है। तो आपको भी ऐसा ही करना होगा। मैं सवाल कर रहा हूँ, आप कहीं भी घर बैठे हैं, कितना भी दूर घर में हो, आपको मैं अगर इस तरह के क्वेश्चन पूछूँ आप फटाफट जवाब देंगे तो आपको ग्रुपिंग तो घर पे ही हो जाएगा। ग्रुपिंग कोई बड़ा चीज़ नहीं कि आप चार को मिल के हैं, नहीं, मैं बोल रहा हूँ आप सवाल कीजिए, मैं कर रहा हूँ, मैं सवाल कर रहा हूँ, आप क्वेश्चन का जवाब दीजिए फटाफट। तो ये ग्रुपिंग हुआ, मतलब सवाल टीचर कर रहे हैं, जवाब स्टूडेंट दे, बहुत अच्छी बात है। आपके सामने आंसर क्वेश्चन सब है, उससे याद हो जाता है। शेरशाह का मकबरा बिहार के किस स्थान में स्थित है? बताएंगे। शेर खां का मकबरा जो है बिहार के किस स्थान में स्थित है? तो सासाराम आपको याद होना चाहिए, सासाराम बिहार में ही पड़ता है और वहाँ ही शेर खां का मकबरा है, याद रखेंगे। आगे की आगे की ओर चलेंगे। हिंदी तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय किसके, मतलब जो है हिंदू तथा ईरानी जो वास्तुकला का सर्वप्रथम समन-, समन्वय किसमें देखने को मिलता है? समन्वय किसमें मिलता है? तो शेरशाह के मकबरा में मिलता है। क्या मिलता है? हिंदी तथा अर-, ईरानी वास्तुकला में, ठीक है। चलेंगे आगे बताइए, किले एक कुहान मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो शेरशाह ने करवाया। किसका करवाया? तो किले एक कुहान मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो शेरशाह सूरी ने करवाया है, याद रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे, पट्टा एवं काबुलियत की प्रथा किसने आरंभ की थी? तो याद रखिएगा शेरशाह ने करवाई थी। पट्टा एवं काबुलियत की प्रथा किसने आरंभ की थी? तो शेरशाह ने करवाई थी, याद रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे, शेरशाह का उत्तराधिकारी कौन था? तो याद रखिएगा उत्तराधिकारी की अगर बात करें तो इस्लामा शाह करवाया था। कौन करवाया था? शेरशाह का उत्तराधिकारी कौन था? तो याद रखिएगा इस्लामा शाह। कौन था? इस्लामा शाह था। उत्तराधिकारी कोई और बना था, समझे। आगे बताइए, किसे भारत में द्वितीय अफगाना राज्य का संस्थापक माना जाता है? तो शेर खां को माना जाता है। किसे माना जाता है? तो द्वितीय अफगाना राज्य जो है का संस्थापक किसे माना जाता है? तो शेर खां को माना जाता है, मतलब शेरशाह को माना जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, पटना को प्रांत की राजधानी बनवाया, बनवाया था तो कौन? तो शेरशाह ने बनवाया था। शेर खां बोलिए या शेरशाह, एक ही है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आगे चलेंगे, शेरशाह के समय औसत पैदावार का कितना हिस्सा लगान के रूप में वसूल, वसूल किया गया था या किया जाता था? तो बताइएगा एक बटा तीन भाग किया जाता था, यहाँ देखेंगे। आगे चलेंगे, शेरशाह को महानता का घोतक क्या है? मतलब शेरशाह को महा, महानता का घोतक क्या है? मतलब महानता का घोतक मतलब बड़ा होने का कारण क्या है, राजा बनने का क्या है? तो प्रशासनिक सुधार में बहुत ही ये, अ, मतलब ध्यान ज़्यादा देता था, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, ग्रैंड टैंक ट्रैंक सड़क जोड़ता है किसे किसे? तो कोलकाता और अमृतसर को, याद रखेंगे, कोलकाता अमृतसर को, याद रखिएगा। किसने चौसा की लड़ाई, देखिए चौसा की लड़ाई पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुमायूं को पराजित किया था, हुमायूं को पराजित किया था तो शेरशाह ने किया था पंद्रह सौ उनचालीस में, ये बात हो चुका है। किसी युद्ध को जीतने के बाद शेर खां ने, शेरशाह ने दिल्ली पर अफ-, अफगान सत्ता की स्थापना की, तो बिलग्राम की युद्ध हो गया था, जिसे हम लोग कन्नौज का भी युद्ध कहते हैं, मैंने बताया है कन्नौज, ठीक है, कन्नौज की भी युद्ध को कहते हैं। यहाँ पर देखिए कन्न गलत हो गया, बिलग्राम को ही क्या कहते हैं, एक मिनट रुकिए, बढ़िया से लिख देता हूँ, कन्नौज, ठीक है, कन्नौज का भी युद्ध कहते हैं, जो कि आपको पंद्रह सौ चालीस हुआ था, पंद्रह सौ चालीस में जीत गया था, तो उसीलिए तो फिर तो अपने आप को शेरशाह कहलाया। क्लियर। चलिए, बीच में जो ट्रिक मैंने दिया वो अगर आपको लगता है कि मैं सवाल करूं आप जवाब दीजिएगा, कमेंट पे बैठे रहेंगे, और उसी टाइम जिस टाइम अपलोड करूँ उस टाइम हम मैं कमेंट पे रहूँगा, एक टाइम फिक्स कर दूंगा, टेंशन नहीं लीजिएगा, लेकिन आपको अगर अच्छा लगे तो कमेंट करते रहेंगे। चलिए फटाफट जवाब दीजिए। इसमें है कि किस सुल्तान ने, सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अप, अपनाई और बाद में सुल्तान की, बताइए। तो शेरशाह सूरी ने, याद रखिएगा, पहले याद रखिएगा किस सुल्तान ने, तो शेरशाह सूरी ने जो है हजरत ए आला की उपाधि तो अपना ली, फिर बाद में क्या कर, बाद में सुल्तान की उपाधि धारण कर लिया था। कौन? शेरशाह सूरी, याद रखिएगा। शेरशाह सूरी ने अशरफी, ठीक है, अशरफी फी, याद रखिए अशरफी अशरफी रुपया को कहते हैं, अशरफी रुपया या दाम नामक नए सिक्के चलवाए, ठीक है, अशरफी चलाया, रुपया ही, रुपया के रूप में ही कहते हैं, ठीक है, नए सिक्के चलवाए। यह किस धातु के बने थे? तो याद रखिए सोना, चांदी और तांबा तीनों के बने हुए थे। शेरशाह सूरी जो है तीनों का सिक्का चलवाया था, सोना, चांदी, तांबा। ये मैंने बताया था आपको, पूछा था ये, है ना, मिलान में, याद रखिए मुझे क्वेश्चन याद है, मैंने जो प्रैक्टिस करवाया है। आगे सब है कि जब्ती प्रणाली किसके उपज थी? तो याद देखिए शेरशाह की उपज थी। जब्ती प्रणाली जो है शेरशाह की उपज थी, याद रखिए उपज मतलब दिमाग चलाया था। शेरशाहकालीन, शेरशाहकालीन प्रशासन में फोत-, फोतदार, फोतदार था कौन? तो कोषाध्यक्ष को कहा जाता था फोतेदार, पोते फोतदार, याद रखिए फोतदार। आगे चलेंगे, शेरशाह, शेरशाहकालीन प्रशासन में, प्रशासन में कानूनगो का काम था। कानूनगो का काम क्या था? शेरशाहकालीन के प्रशासन में कानूनगो का काम क्या था? तो भूमि संबंधी रिकॉर्ड को रखना ही कानूनगो का काम था। नाम है कानूनगो, ठीक है, कानून करो जमीन पे। चलिए आगे चलिए, शेरशाह द्वारा निर्मित सड़क या सराय कहते हैं। अफगान साम्राज्य की धमनियाँ थी, धमनियाँ थी या किसकी उक्ति है? तो के के आर कानूनगो के। याद रखिएगा कौन थे, किसके युक्ति है? तो यार के के आर कानूनगो के लिखा हुआ था, ठीक है, कानूनगो। आगे चलेंगे, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनाया गया था? तो शेरशाह द्वारा बनाया गया था। तो चलिए, आपको अच्छा लग रहा हो तो ये शॉर्ट क्लिप चलिएगा, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। आगे की ओर चलते हैं और नेक्स्ट वीडियो अकबर का आने वाला है, आप देख लीजिए, ये अकबर का आएगा। अगला क्वेश्चन कल आपका अपलोड हो जाएगा अकबर के बारे में। तो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और फुल वॉचिंग कीजिए आपके लिए, आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए। जय हिंद, जय भारत।